हेलो, मैं डॉक्टर संगीता नागरवाल, government college Bandikui से। आज हम जिस विषय पर चर्चा करेंगे वो है स्वतंत्रता प्राप्ति के सहायक तत्व। देखिए, 15 अगस्त 1947 को भारत को आज़ादी प्राप्त हुई। लगभग 200 वर्षों के लंबे संघर्ष और शहादत के बाद भारत ने ये दिन हासिल किया। हालाँकि भारतीयों का संघर्ष लंबा था। ब्रिटिश सरकार ने भारत की आज़ादी के बारे में नहीं सोचा, लेकिन अब परिस्थितियाँ ऐसी उत्पन्न हो गई कि ब्रिटिश सरकार ने भारत को आज़ाद कर देना उचित समझा। एक बार द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल से भारत की स्वतंत्रता के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा, मैं ब्रिटिश साम्राज्य के विघटन पर हस्ताक्षर करने के लिए सम्राट का प्रधानमंत्री नहीं बना हूँ। इसके अतिरिक्त प्रधानमंत्री सहित ब्रिटेन के अन्य महत्वपूर्ण नेता पदाधिकारी भी यही मानते थे कि आने वाली कई दशाब्दियों तक भारत को स्वतंत्रता देने का प्रश्न ही उत्पन्न नहीं होता। लेकिन युद्ध के तुरंत बाद ही ब्रिटिश सरकार को भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सम्मुख घुटने टेकने पड़े। ये एक बहुत ही आश्चर्यजनक घटना थी। जो ब्रिटिश सरकार यह मानती थी कि अभी भारत को स्वतंत्र करने का सवाल ही पैदा नहीं होता, वही ब्रिटिश सरकार अचानक भारत को आज़ाद करने के लिए तैयार हो गई। इसमें कोई संदेह नहीं कि यदि अंग्रेज़ों के वश की बात रहती तो वे अभी कुछ दिनों के लिए और भारत पर शासन कर सकते थे, लेकिन अब उन्होंने भारत को स्वतंत्र कर देना ही उचित समझा। इस इस महत्वपूर्ण और ऐतिहासिक निर्णय के मूल में ऐसी कौन सी बातें थी, ऐसे कौन से कारण थे जिन्होंने भारत में ब्रिटिश शासन के अंत को अवश्यंभावी बना दिया। जो ब्रिटिश सरकार भारत को आज़ाद ही नहीं करना चाहती थी, जो किसी भी कारण से भारत में अपना शासन स्थापित रखना चाहती थी, उस ब्रिटिश सरकार ने 15 अगस्त 1947 को भारत को आज़ाद कर दिया। तो हम उन तत्वों के बारे में यहाँ चर्चा करेंगे जिन्होंने भारत की स्वतंत्रता भारत की आज़ादी अवश्यंभावी बना दी। तो इसमें जो हम सबसे पहला कारण पढ़ेंगे या जो सहायक तत्व सबसे पहले हम पढ़ेंगे या जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे, वो है गांधी के भारत में चलाए गए आंदोलन। हालाँकि गांधी से पहले भी भारत में स्वतंत्रता संघर्ष प्रारंभ हो चुका था, स्वशासन की मांग प्रारंभ हो चुकी थी, लेकिन अभी तक जो आंदोलन भारत में चल रहा था वो जन आंदोलन नहीं था। गांधी ने जब भारतीय राजनीति में पदार्पण किया तो गांधी ने अपने आंदोलनों से, जिसमें असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन से, इन आंदोलनों को जन आंदोलन बना दिया। बड़ी संख्या में लोग गांधी के इन आंदोलनों में शामिल हुए और ब्रिटिश सरकार को भारत को स्वतंत्र करने के लिए मजबूर कर दिया। ब्रिटिश सरकार ने गांधी के इन आंदोलन को पूरी तरह से दबाने का प्रयास किया, लेकिन ब्रिटिश शासकों को गांधी के आंदोलनों से सीधी टक्कर मिली। इन अहिंसात्मक आंदोलनों से ब्रिटिश सरकार मजबूर हो गई और उन्होंने अंत में अंत में भारत को आज़ाद करने के बारे में सोचना प्रारंभ कर दिया। अगला कारण जिसे हम देख सकते हैं वो है भारत में राष्ट्रीयता का वेग। देखिए, यहाँ पर ब्रिटिश शासन नीति में परिवर्तन का जो महत्वपूर्ण कारण था वो था ब्रिटिश सेना में राष्ट्रवाद की लहर। इस समय इस समय भारत में हिंद फौज के तीन सैनिक अधिकारियों डिल्लन, सहगल और शाहनवाज पर सैनिक अदालत में मुकदमा चलाया गया था और इसके विरोध में सैनिक और असैनिक क्षेत्रों में रोषपूर्ण अभिव्यक्ति हुई। सेना ने इसका पूरा विरोध किया और इसी विरोध में भारतीय नौसेना ने भी विद्रोह कर दिए। तो अब जिस आधार पर जिस आधार पर ब्रिटिश सरकार भारत में टिकी हुई थी, अब उसका वही आधार डगमगा गया। सेना और नौसेना के आधार पर ही ब्रिटिश सरकार ने भारत पर नियंत्रण बनाए रखा था, लेकिन अब यह नियंत्रण ढीला हो गया। जब सेना और नौसेना पर ब्रिटिश सरकार का नियंत्रण नहीं रहा तो अब उसको भारत को आज़ाद करने के अलावा कोई दूसरा मार्ग नहीं रहा। एक बार प्रधानमंत्री एटली ने कहा था, ब्रिटेन भारतीयों को स्वतंत्रता दे रहा है क्योंकि भारतीय सेना ब्रिटेन के प्रति वफादार नहीं रही और ब्रिटेन भारत को अधीन रखने के लिए बहुत सी सेनाएँ भारत में नहीं रख सकता। इसीलिए इसी दृष्टिकोण को देखते हुए अब ब्रिटिश सरकार को भारत को आज़ाद करने के बारे में सोचना ही पड़ा। अब इसका जो तीसरा कारण है, वो है ब्रिटेन में लेबर पार्टी का गठन। देखिए, ब्रिटेन की लेबर पार्टी जो थी, वो एक प्रगतिवादी राजनीतिक दल था और वो शुरू से ही उपनिवेशों की स्वतंत्रता का समर्थन करती थी। लेबर पार्टी के लोग उपनिवेशवादियों के विरोधी थे, क्योंकि उनका मानना था कि इंग्लैंड के मजदूरों की हालत जब तक नहीं सुधर सकती, जब तक ब्रिटेन के विशाल साम्राज्य का अंत नहीं हो जाता। उपनिवेशों में सस्ती दर पर मजदूर मिलते थे और इस कारण अधिक लाभ कमाने के लिए ब्रिटेन के पूंजीपति अपनी अतिरिक्त पूंजी उपनिवेशों में ही लगाते थे, जिसके परिणाम स्वरूप अंग्रेज़ मजदूरों की स्थिति खराब होती जा रही थी। इसके अतिरिक्त इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी का दबाव भी लगातार लेबर पार्टी पर पड़ रहा था। इस दल के नेताओं ने एक साम्राज्यवादी विरोधी मोर्चा कायम कर लिया था, जिसका उद्देश्य साम्राज्य साम्राज्यवादी देशों में उपनिवेशवाद के खिलाफ आंदोलन करना था। लेबर पार्टी पर इस आंदोलन का बहुत गहरा असर पड़ा। जब इंग्लैंड में चुनाव हो रहे थे तो लेबर पार्टी के नेताओं ने भारत के लिए घोषणा की कि अगर चुनाव में लेबर पार्टी विजयी रह हो जाती है तो वो शीघ्र ही भारत को स्वतंत्रता प्रदान कर देगी। 10 जुलाई 1945 को ब्रिटेन में लेबर पार्टी की सरकार स्थापित हो गई और अब इंग्लैंड के प्रधानमंत्री एटली को अपना वादा पूरा करना था और इसीलिए उसने भारत की स्वतंत्रता के बारे में सोचा और माउंटबेटन को इस कार्य की ज़िम्मेदारी दी। माउंटबेटन ने 3 जून 1947 को अपनी योजना रखी, जिसमें जिसमें विभाजन के साथ साथ भारत और पाकिस्तान की आज़ादी शामिल थी। अब देखिए अगला कारण ब्रिटेन की दुर्बलता। द्वितीय विश्व युद्ध में या द्वितीय विश्व युद्ध के कारण ब्रिटेन बहुत ही शक्तिहीन हो गया था। अब उसके पास पुरानी शक्ति नहीं थी। अब उसके पास सेना और अर्थ इतना ज़्यादा नहीं था कि वो भारत पर नियंत्रण रख सके। भारत के सेना और नौसेना ने पहले ही विद्रोह कर दिया था और ब्रिटेन के पास अपनी सेना भी इतनी नहीं थी कि वो भारत पर नियंत्रण स्थापित कर सके। वो सैनिक और आर्थिक दृष्टि से अमेरिका पर आश्रित हो गया था। तो एक आश्रित देश किस तरह से दूसरे देश पर लंबे समय तक नियंत्रण रख सकता है? तो अब ब्रिटिश सरकार के सामने मजबूरी थी कि वो भारत को स्वतंत्र करे। इससे अच्छा उपाय उसके पास नहीं था। अगला कारण देखिए, एशियाई राष्ट्रों में स्वतंत्रता की लहर। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद समस्त एशिया में राष्ट्रीय आंदोलन बड़े ज़ोर से आरंभ हुआ। एशिया के इस नवजागरण और नवचेतना के कारण भारत में साम्राज्यवाद का टिकना अब असंभव हो गया था। अब ब्रिटिश सरकार को भारत छोड़ना ही था। अगला कारण था भारत पर शासन लाभहीन। तो देखिए, युद्ध के बाद अंग्रेज़ों के लिए भारत का साम्राज्य सिर का बोझ बन गया। भारत की स्थितियाँ दिन प्रतिदिन बिगड़ रही थी। भारत पर अब ब्रिटिश सरकार का नियंत्रण कमज़ोर होता जा रहा था और इसके अलावा ब्रिटिश सरकार को यह भी पता था कि भारत में इस समय तक पर्याप्त रूप से उद्योग धंधों का विकास हो चुका था और ब्रिटिश माल का भारत में आयात कम हो गया था। तो जिस उद्देश्य से ब्रिटिश सरकार ने भारत को अपना उपनिवेश बनाया था कि भारत के, ब्रिटेन ब्रिटेन के कच्चे माल को, भारत के कच्चे माल को ब्रिटेन ले जाना और वहाँ से तैयार माल को भारत में बेच, बेचना, यानी कि भारत ब्रिटेन के लिए एक बड़ी व्यापारिक मंडी था। लेकिन अब अब भारत में खुद के उद्योग धंधे विकसित हो गए थे और ब्रिटिश मालों का भारत में आयात कम होता जा रहा था। इस हालत में भारतीय उपनिवेश से विशेष आर्थिक लाभ ब्रिटेन को प्राप्त होने की आशा नहीं रही थी। ब्रिटिश शासन ने अनुभव कर लिया था कि अब भारत को स्वतंत्र कर देना ही ठीक है। यदि इसे स्वतंत्र करके इसकी सहानुभूति प्राप्त कर ली जाए तो यहाँ बहुत हद तक ब्रिटेन का आर्थिक हित सुरक्षित रखा जा सकेगा। अगला कारण जिसे हम मान सकते हैं आज़ादी में सहायक, वो था कटे छटे पाकिस्तान की स्वीकृति। तो देखिए, भारतीय स्वतंत्रता की मांग में सबसे बड़ा जो रोड़ा था वो थी मुस्लिम लीग। मुस्लिम लीग ने ब्रिटिश सरकार के कई संवैधानिक योजनाओं को ठुकरा दिया, क्योंकि उसको मनचाहा पाकिस्तान नहीं मिल रहा था। जब तक मुस्लिम लीग किसी प्रस्ताव पर अपनी सहमति देने के लिए तैयार नहीं थी, तब तक भारत का स्वतंत्र होना भी मुश्किल था। लेकिन जब माउंटबेटन योजना को लीग और कांग्रेस ने मान लिया, तब भारतीय स्वतंत्रता का मार्ग एकदम खुल गया। अंग्रेज़ों के भारत छोड़ने का एक कारण यह भी था कि मुस्लिम लीग तथा कांग्रेस दोनों अब निश्चय पर पहुँच चुके थे तथा दोनों ने ही विभाजन को स्वीकार कर लिया था। संवैधानिक गतिरोध दूर करने के लिए उनको लगा कि इससे अच्छी योजना और कोई नहीं बन सकती। और अब अंग्रेज़ों के सामने जब दोनों ही दलों ने माउंटबेटन योजना को स्वीकार कर लिया और भारत और पाकिस्तान की आज़ादी का मार्ग खुल गया, तो अब अंग्रेज़ों के सामने कोई बहाना नहीं रहा कि वो भारत में और अधिक लंबे समय तक शासन करें और भारत का और अधिक लंबे समय तक दमन करें। तो अब जब जिन्ना और कांग्रेस के नेता विभाजन को लेकर सहमत हो गए तो अब ब्रिटिश सरकार को भारत को आज़ाद करना ही पड़ा। अब अगला कारण जो है वो साम्यवाद का खतरा। इस समय धीरे धीरे साम्यवाद ने भारत में प्रवेश करना शुरू कर दिया था। द्वितीय विश्व युद्ध के समय इसका प्रभाव और अधिक बढ़ गया। कांग्रेस के नेतृत्व में जब सफलता प्राप्त नहीं हो पा रही थी, तब जनता का झुकाव साम्यवाद की ओर होने लगा। अंग्रेज़ों को अब यह भय हो गया कि जल्द सत्ता हस्तांतरण नहीं किया गया तो भारत में साम्यवाद का उदय हो सकता है और ये ब्रिटेन के लिए एक चुनौती हो जाएगी। और इसीलिए ब्रिटेन ने भारत को आज़ाद करना ही उचित समझा। अब इसके अलावा देखिए भारत के सांप्रदायिक दंगे। हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि जब जिन्ना और मुस्लिम लीग की मांग स्वीकार नहीं की गई तो उन्होंने 16 अगस्त 1946 से भारत में प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाते हुए सांप्रदायिक दंगे शुरू करवा दिए, जो लीग और जिन्ना और यहाँ तक कि ब्रिटिश सरकार की एक सोची समझी चाल थी। ब्रिटिश सरकार चाहती तो इन दंगों को दबा सकती थी, लेकिन उसने लीग को सहयोग दिया और ये सांप्रदायिक दंगे पूरे भारत में बुरी तरह से फैल गए। करोड़ों लोग मौत के घाट उतार दिए, करोड़ों की संपत्ति समाप्त हो गई और स्थिति यहाँ तक उत्पन्न हो गई कि अब इन दंगों को दबाना मुश्किल हो गया। तो अब ब्रिटिश सरकार यह भी चाहती थी कि अब भारत को ऐसी आतंक स्थिति में छोड़ दिया जाए, जिससे ये देखा जाए कि यदि अंग्रेज़ भारत से चले जाते हैं तो भारतीय लोग इस आतंक स्थिति का सामना किस तरह से करते हैं। भारतीय लोग अंग्रेज़ों के जाने के बाद अपने आप ही कट पिट कर मर जाएँगे और उनको ऐसी स्थिति में ब्रिटिश सरकार की सहायता की आवश्यकता पड़ेगी। और जब वो जब वो ब्रिटिश सरकार से सहायता मांगेंगे तो ब्रिटिश सरकार को यहाँ पर रुकना होगा। लेकिन इन सांप्रदायिक दंगों से भारतीय नेताओं को भी यह स्थिति स्पष्ट हो गई थी कि अब यदि अब यदि ब्रिटिश सरकार यहाँ और अधिक रुकी तो भारत में एक नहीं अनेकों पाकिस्तान बन जाएँगे। तो अब उन्होंने अंग्रेज़ों को भारत से भेजना ही उचित समझा। अब वो किसी भी सूरत में अंग्रेज़ों को भारत से निकालना चाहते थे और इन्हीं सांप्रदायिक दंगों से छुटकारा पाने के लिए कांग्रेस ने विभाजन को स्वीकार कर लिया। तो उधर ब्रिटिश सरकार ने इन स्थितियों में उसे लगा कि वो भारत पर नियंत्रण नहीं कर सकती, अब भारत को छोड़ देना ही उचित है। तो अब उसने भारत को आज़ाद करने का मानस बना लिया और भारतीयों को स्वतंत्रता, भारतीयों को सत्ता सौंपने का निर्णय कर लिया। अब अगला कारण है विश्व जनमत भारत के पक्ष में। तो इस समय देखिए, अमेरिका और चीन लगातार इंग्लैंड पर दबाव डाल रहे थे कि भारत को स्वतंत्रता दे दी जाए। इंग्लैंड विश्व जनमत की अधिक समय तक अवहेलना नहीं कर सकता था और उसको भारत को आज़ाद करने के लिए तैयार होना ही पड़ा। अब न अगला कारण हम ले सकते हैं कांग्रेस की स्वीकृति। कांग्रेस अभी तक अखंड भारत की बात पर अड़ी हुई थी, लेकिन जब उसे लगा कि भारत की स्थिति दिन प्रतिदिन बिगड़ती जा रही है और वो लीग का सहयोग प्राप्त नहीं कर सकती और यदि लीग या मुसलमान भारत में रहे भी या पाक अखंड भारत रहा भी तो उनके लिए एक बड़ा सिर दर्द रहेगा। तो इस सिर दर्द को ख़त्म करने के लिए उन्होंने सिर को कटवाना ही उचित समझा और अब कांग्रेस ने ब्रिटिश सरकार के संवैधानिक योजना माउंटबेटन योजना को स्वीकृत कर लिया। तो अब ब्रिटिश सरकार के पास कोई बहाना नहीं रहा कि वो अब और अधिक समय तक भारत में रहे। अब उनको भारत को आज़ाद करना ही पड़ा।
अगला कारण था भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम में बहुत सारे प्रावधान दिए गए थे और उसमें दो अधिराज्यों की घोषणा कर दी गई थी, भारत और पाकिस्तान। इसके बाद अब ब्रिटिश सरकार के पास कुछ नहीं बचा था। अब ब्रिटिश सरकार ने भारत को आज़ाद कर दिया। अब इनके अलावा और भी बहुत सारे कारण थे। हालाँकि गांधी का आंदोलन या गांधी का योगदान भारतीय स्वतंत्रता में महत्वपूर्ण योगदान रखता है, लेकिन इनके अतिरिक्त हम अन्य क्रांतिकारियों और आतंकवादियों के बलिदान को भी भुला नहीं सकते। जब कांग्रेस का मनोबल गिर रहा था तो उस समय इन्हीं क्रांतिकारी और आतंकियों ने ब्रिटेन के छक्के छुड़ा दिए थे। ब्रिटेन का, ब्रिटेन सरकार का इन्होंने डटकर मुकाबला किया था। क्रांतिकारियों और आतंकवादियों ने ब्रिटिश सरकार को ईंट का जवाब पत्थर से देकर राष्ट्रीय आंदोलन की लहर को गतिमान बनाए रखा। आगे देखिए, इनके अतिरिक्त भारतीय समाचार पत्र, जिनका भारतीय स्वतंत्रता प्राप्ति में महत्वपूर्ण योगदान रहा। भारत में गांधी के योगदान यो, भारत में गांधी का आंदोलन चला। अन्य नेताओं ने, क्रांतिकारियों ने, आतंकवादियों ने अपना अपना योगदान दिया। लेकिन यदि समाचार पत्र इनके विचारों को, आंदोलन की घटनाओं को या अन्य परिस्थितियों का उल्लेख नहीं करते और जनता को इनके बारे में नहीं बताते तो जनता इन चीज़ों के बारे में नहीं जान पाती और जनता भारतीय आंदोलन से नहीं जुड़ पाती। तो आंदोलन से भारतीय जनता को जोड़ने में समाचार पत्रों ने एक कड़ी का काम किया। इनके अलावा लेखकों, विद्यार्थियों, पूंजीपतियों और साधारण जनता ने भी अपने अपने ढंग से आंदोलन में भाग लेकर भारत को स्वतंत्रता दिलाने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। तो ये थी भारत के स्वतंत्रता की कहानी, भारत को आज़ादी कैसे प्राप्त हुई, कैसे ब्रिटिश सरकार ने भारत को आज़ाद किया और अपने बोरे बिस्तर यहाँ से समेटे।
तो नमस्कार साथियों, अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे सुभाष चंद्र बोस के बारे में। उनका भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में क्या योगदान रहा, इसकी चर्चा हम करेंगे। नमस्कार।